Hello everyone, welcome back to my channel. आज की कहानी हमारी पेड़ की। एक समय पहले की बात है, एक गांव के बाहर बहुत पुराना एक आम का पेड़ था। उसके बड़ी बड़ी शाखाएं थी। एक दिन एक छोटे बच्चे की पतंग उड़कर पेड़ पर जाकर अटक गई और थोड़ी देर बाद वह बच्चा उस पेड़ के पास आया और उस पेड़ से अटके पतंग को निकालने लगा, लेकिन पतंग बहुत ऊंचाई पे थी। बच्चे की हरकतों को पेड़ देख रहा था और मुस्कुरा रहा था। उसने उस बच्चे की मदद करनी चाहिए और उसने अपनी टहनियाँ नीचे कर दी। बच्चा अपनी पतंग पाकर बहुत खुश हो गया और पेड़ ने उस बच्चे को पके आम भी दिया। फिर पेड़ और बच्चे में गहरी दोस्ती हो गई और वह बच्चा हर रोज पेड़ के पास आता, वह खेलता, उसकी डालियों पर झूला झूलता, फल खाता और वह दोनों खूब बातें करते। बच्चा अपने दोस्तों के बारे में बताता और दोनों बड़े खुश थे। एक बार वह बच्चा कई दिनों तक पेड़ के पास नहीं आया और आम का पेड़ परेशान होकर सोच रहा था कि क्या हुआ होगा, वह बच्चा अब क्यों नहीं आता। थोड़े दिनों के बाद वह बच्चा आया और बच्चा अब थोड़ा बड़ा हो गया था। वह पेड़ के पास गया और फिर पेड़ बोला, दोस्त कैसे हो, इतने दिन तुम कहाँ थे? आप मेरे साथ खेलो, मेरे साथ बातें करो और मेरे मीठे फल खाओ। वह लड़का बोला, अब मैं बच्चा नहीं हूँ, अब मैं बड़ा हो गया हूँ, मुझे अब कोई काम ढूंढना है और मेरे पास पैसे नहीं हैं। आम का पेड़ बोला, दोस्त तुम मेरे मीठे फल लेकर बाजार में बेच दो, तुम्हें पैसे मिल जाएंगे। बच्चा बोला, ठीक है। फिर कई महीनों बाद तक वह बच्चा फिर नहीं आया और आम का पेड़ फिर सोच में पड़ गया। कुछ दिनों के बाद वह बच्चा उस जगह से गुजर रहा था, तभी पेड़ ने उसे तुरंत पहचान लिया और उसे अपने पास बुलाया। अब वह आदमी बन गया था। पेड़ ने बोला, आओ मेरे साथ खेलो और बातें करो। बच्चा बोला, अब मैं एक आदमी बन गया हूँ, मेरी बीबी और बच्चे भी हैं, मुझ पर बहुत जिम्मेदारियाँ हैं, मुझे उनके लिए घर बनाना है, लेकिन मेरे पास पैसे नहीं हैं। पेड़ बोला, मैं तुम्हें पैसा तो नहीं दे सकता, लेकिन तुम मेरी शाखाओं को काट कर ले जा सकते हो और अपने लिए एक घर बना सकते हो। वह व्यक्ति जो उसका दोस्त था, लेकिन एक बार भी उसके बारे में नहीं सोचा, और उस पेड़ को काटने लग गया। बहुत सारे लकड़ियाँ काट कर ले गया। कई साल बीत गए, लेकिन वह लड़का उस पेड़ से मिलने नहीं आया। अंत में जब वह बूढ़ा हो गया तब उस पेड़ के पास आया। वह आम का पेड़ अब उसमें केवल जड़ें ही बची थी। पेड़ ने उसे पहचान लिया और पास बुलाया। बूढ़ा व्यक्ति बोला, मुझे मेरे परिवार ने घर से बाहर निकाल दिया। पेड़ बोला, तुम्हारी मदद करने के लिए मेरे पास अब कुछ भी नहीं बचा। बूढ़ा व्यक्ति बोला, मैं तुमसे मदद मांगने नहीं आया हूँ। मैं तो तुम्हारे पास बैठकर बचपन की यादें ताज़ा करने के लिए आया हूँ। बचपन में हम कितने मज़े करते थे, साथ खेलते थे, बातें करते थे। काश वे दिन वापस आ जाए। यह सोचकर दोनों की आंखों में आंसू आ जाते हैं और दोनों अपने बचपन की यादों में खो जाते हैं। हेलो, आगे और भी ऐसी kahaniyan देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।